जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पांच राशियों की जानकारी दे रहा हूं। काफी सारे कमेंट थे और पूछ रहे थे कि हमारे संतान प्राप्ति के योग हैं कि नहीं, तो मैं नाम राशि के हिसाब से पांच राशियों के संतान प्राप्ति के योग बता रहा हूं, यानी पुत्र प्राप्ति के, पुत्री प्राप्ति के। 2021 में पुत्र प्राप्ति के कौन कौन सी राशियों के ज्यादा योग हैं, ये नाम के हिसाब से है। नाम के हिसाब से 70% जो है सही निकलते हैं, बाकी 100% कोई नहीं कह सकता, भगवान की इच्छा होती है। लेकिन 70% यह है कि ये सच्चाई होती है कि जो आपकी राशि है, आपकी मेष राशि है, वृषभ राशि है, नाम के हिसाब से, तो उसके हिसाब से जो राशि फल होता है 70% सही निकलता है। तो इनमें मैं पांच राशियों की जानकारी आपको दे रहा हूं और हो सकता है इन राशियों में से आपकी भी कोई राशि हो और आपको भी पुत्र प्राप्ति हो। मेष राशि, मेष राशि के 2021 में पुत्र प्राप्ति के पूरे योग हैं। भगवान की कृपा से बहुत ही अच्छे योग हैं। माता लक्ष्मी की भी कृपा होगी, हर कार्य सिद्ध होंगे और पुत्र प्राप्ति के भी योग हैं। 70% मेष राशि के पुत्र प्राप्ति के योग हैं। वही दूसरी राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि के भी अच्छे योग हैं नाम राशि के हिसाब से, और इनको भी ज्यादातर संभवतः पुत्र की प्राप्ति अवश्य होगी 2021 में। आगे प्रभु की इच्छा, लेकिन राशि के हिसाब से जो योग बन रहे हैं उसके हिसाब से मैं आपको जानकारी दे रहा हूं। और भगवान की पूजा भी साथ में करते रहें, माता लक्ष्मी की, शनिदेव की, देवगुरु बृहस्पति की, शुक्राचार्य की, इनकी सबकी शुभ दृष्टियां इन पर पड़ेंगी। तीसरी जो राशि है वह है सिंह राशि। सिंह राशि के भी अच्छे खासे योग हैं और इनके भी पुत्र प्राप्ति के बहुत ही अच्छे योग हैं 2021 में। भगवान की कृपा से अनेकों प्रकार के योग इनके बन रहे हैं, अनेकों प्रकार की सफलता इनको मिलेंगी और साथ में कुछ सावधानियां भी रखनी है, जो मैं प्रत्येक वीडियो में हर राशि के बारे में जानकारी देता हूं। तो इसमें मैं मेन मेन पॉइंट आपको जानकारी दे रहा हूं। अगली जो राशि है दोस्तों वह है मकर राशि। मकर राशि के भी अच्छे योग हैं। मकर राशि में चतुर्थ ग्रही, षष्ठ ग्रही योग ऐसे बन रहे हैं जो हो सकता है संभवतः पुत्र की प्राप्ति आपको हो, संभवतः। और अगली जो राशि है अगली जो राशि है दोस्तों वह बहुत ही अच्छी राशि है और उसके भी बहुत ही अच्छे योग हैं पुत्र प्राप्ति के। इस वीडियो के माध्यम से मैं 5 राशियों की जानकारी दे रहा हूं। अगले वीडियो में 7 राशियों की जानकारी दूंगा कि उनके कौन कौन सी राशि के पुत्र प्राप्ति के ज्यादा योग हैं, कौन सी के कम योग हैं। अगली जो राशि है वह है मीन राशि। हालांकि कुंभ राशि के भी अच्छे योग हैं, लेकिन मीन राशि के भी अच्छे खासे योग हैं और मार्च के बाद में पुत्र प्राप्ति के मीन राशि के अच्छे खासे योग रहेंगे। तो ये 5 राशियां जो थी इनकी जानकारी मैंने दी है, जो ग्रहण के हिसाब से योग अच्छे बन रहे हैं। 4 राशियों के तो जल्दी योग बन रहे हैं, लेकिन पांचवी जो राशि मीन राशि उसके मार्च के बाद योग बन रहे हैं।